चुनाव आयोग की सूत्रों के हवाले से एक खबर ये है कि 2024 के लोग सभा चुनाव 6-7 चरणों में हो सकते हैं तमिल नाडू, केरल, गुजराथ, हरियाना, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और केंद्र श्रासित प्रदेशों में एक चरण में चुनाव हो सकता है जबकि उत्तर प्रदेश, बंगाल, बिहार में 6-7 चरण में चुनाव हो सकते हैं महाराज्चु में 4-5 चरण में चुनाव हो सकते हैं मध्य प्रदेश, असम में 2-3 चरण में चुनाव करवाय जा सकते हैं किश्मीर की बात करें तो विधानसभा चुनाव की घोषना की संभावना हाला की यहां से कम दिखाई दे रही है मौजूदा लोगसभा का कारेकाल 16 जुन को खत्म हो रहा है और उससे पहले नई सरकार के गठन की प्रुक्रिया पूरी करनी होगी अब इसलिए कई राज्यों क से बात करते हुए केंद्रिय मंत्री प्यूष गोयल ने दावा किया है कि उनकी पार्टी महाराष्ट में 45 से ज्यादा सीटे जीतने वाली है कि मुंबई जनम भूमी मुंबई करम भूमी अब मुंबई चुना भूमी होने वाले किस साथ से देखने हैं बहुत आनंदित हूं और मुझे मुक्त दिया है मेरे नेताओं ने मानिया मरेंद मोदी जी मानियामिच्शा जी का मैं कितिक अबहर रखत पकट करता हूं नड़ जी का देवेंद जी का और बहुत उत्सा है उत्तर मुंबई कल गया था सब से मिलना हुआ लोगों से मिलना हुआ हमारे भाज़पा के नेता और कारिकरताओं से मिलना हुआ मुझे उमीद है कि जो दस वर्षों से मुझे मौका मिला देश की सेवा करने का जिसमें मुंबई मुंबई के लिए बीए विक नहीं आप हर पाए उसको और अगे धाने के लिए अब उत्तर मंबई ये कारिया शेत्र भी बनेगा और उत्तर मुंबई के लिए कई सारे प्लांस लेकर नहीं आप आए ता सबस्क्राइड है कि जो टैसंपी correct इलेवे लेकिन उपीनिट और दिल की बात अब चुनाव पेटी में निखली आएगी तो अपीनिन पूल में महाराश्पी 41 प्रस आ रहे हैं महाराश्पी में 45 प्लस होगा मुंबई के 6 के 6 सीट धाना और आसपास की सबी सीटों पे क्लीन स्वीप भार्तिय जन्ता पार्टिय और हमें हमारे मित्रपक एंडिय के विज़ार पक्का है अब तमान राजनेतिक गलों को भी इसी दिन का इंतजार था तारिकों का एलान हो जाएगा और उसके बाद सियासी पातिया और उम्हीदवार अपनी पूरी ताकत इस रण में जोकने वाले हैं सब लोग इंतजार कर रहे हैं कि जल से जल चुनाओगी तारिक गोसीत हो और पूरी पार्टी अपनी तयारी के साथ खड़िये और मजबूती के साथ उत्तपरजिस कंदर चुनाओगा और इंडिया गण बंदन जीतेगा निश्यताओक ते क्योंकि आम जनता, आम लोग परिशान हैं, दुखी हैं, उन्हें उत्तपरजिस के 17 सीट बाकी हैं, क्योला मेठी राइबे रिली ने 17 सीट बाकी हैं और एक साथ घुसीत होंगे हमारा दो ही मुद्दा है, एक तो है, वान फेस में भोट चाहिए, क्योंकि हमारा स्टेट को जो सिचुएशन है, कॉम्प्ली फुली पिस्पूल डेमोक्राटिक सिचुएशन इन वस पेंगल, हम लोग एक ही फेस में इलेक्शन चाहते हैं, अब देखिए, ये पिछले एस अब आपको ये बताते हैं कि कहां पर अभी भी किसका गटमन्वन फसा हुआ है, बड़ी तस्वीर क्या कहती है, ये अब आपको दिखाते हैं, बिहार की 40 सीट हैं, यहां आरजेडी और कॉंग्रिस की सीट शेरिंग अभी भी ते नहीं हो पाई है, लालु यादव कॉंग् अभी तक सीट फाइनल करा ही नहीं पाए है, अब पश्चुम बंगाल की बात करें तो 42 सीटे हैं, केरल में 20 सीटे हैं, दोनों जगां इंडिया गटमन्दन तूट चुका है, ममता बेनर जी ने बंगाल की सभी 42 सीट पर चुनाव लड़ने का एलान कर दिया है, अकेले ही, तो कॉंग्रिस के लिए उन्होंने कोई गुंजाई छोड़ी ही नहीं है, अब 20 सीटों वाले केरल में भी लेफ्ट ने कॉंग्रिस का कोई लेहाजी नहीं किया, राहु गाली की सीट वायनाट पर भी उसने अपना उम्मीदवार उतार दिया है, इसलिए गटबंदन अभी भी कई राज्ये ऐसे हैं जहां पर फस्ता हुआ दिखाई दे रहा है, और आगे क्या इनका भविश्य होगा ये भी किसी को नहीं पता, अब लोक सभा चुनाव के साथ साथ, आंधर प्रुदेश, ओरिशा, सिक्किम, अरुनाचल प्रुदेश के विधान सभा चुनाव की अब पर फिर से आपको ये बताते हैं कि किन-किन राज्यों में कितने फेज में वोटिंग हो सकती है, क्या अनुमान लगाया जा रहा है। उत्तर प्रदेश, बंगाल और विहार में 6-7 चरण में चुनाव हो सकते हैं। ये बताये जा रहा है कि पॉसिबिल्टी है राज्यों की जनसंख्या और वहां के शेत्र फल के अलावा। सुरक्षा के नजरिये से एक पॉसिबिल्टी है कि इन तीन राज्यों में 6-7 चरण में चुनाव हो सकते हैं। अब महराश्च्ट में 4-5 चरण में चुनाव किया जा सकता है। मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश के साथ साथ असम में दो से तीन चरणों में चुनाव हो सकते हैं तमिल नाडू, केरल, गुजरात, हरियाना, आंध्य प्रदेश, तिलंगाना और केंदर शासित प्रदेशों में एक चरण में चुनाव कराया जा सकता है ऐसी संभावना जाहित की जा रही है अब चली आप ये भी देख लीजिए कि चुनाओं में बड़े मुद्दे इस बाग क्या होने वाले हैं सबसे बड़ा मुद्दा जो हाल ही में हमने देखा केंद्र सरकार ने इसको लेकर अधिसूसना जारी की जो की C.E.A. इसके बाद राममंदिर एक बड़ा मुद्दा मजबूत सरकार की ग्यारंटी जो बार बार बताई जाती है इसके अलावा आर्थिक विकास की ग्यारंटी, मुफ्त अनाज, अनुचे 370, महिला, आरक्षन, बेरोजगारी, महंगाई, जातिय जनगर्ना, परिवारवाद, किसान ये तमाम वो मुद्दे हैं जिस पर आप कहीं मर्तबा पक्ष विपक्ष को कहीं न कहीं अपनी आवाज बुलंद करते हुए भी दिखाई देंगे एक तरफ सरकार अपने किये गए कामों को गिंबाती है तो विपक्ष भी पूरी कोशिश में कैसे सरकार को गेरा जाए अब इस समके बीच एक और बड़ी खबर ये है कि CAA पर घमासान अब भी जारी है सियासी हमलों का दौर अभी भी चल रहा है एक बार फिर से AI MIM चीफ असुदुदीन OECC ने केंदर सरकार पर हमला बोल दिया है और ये कह दिया है कि एक साज़िश है जिसके जरिये हमें परिशान और हमारे मुलकों को परिशान करने का ये मकसद है उन्होंने ग्री मंत्री अमिश शह और पीम मोदी का नाम लेकर कहा है कि अगर किसी की नागरिक्ता नहीं जाएगी तो दोनों नेताओं को खड़े होकर ये कहना चाहिए कि NPR और NRC नहीं आने वाला है असुदुदीन OECC, CEA और NRC को लेकर जबरदस्थ हमलावर इससे पहले भी कई मरतबा देखे गए है केंदर सरकार पर अब ये कहा कि अगर नागरिक्ता नहीं जाने वाली है तो फिर अमिश्चाह और प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी बकायदा नाम लेकर उने कहा कि साथ में खड़े होए और कहें कि NPR और NRC नहीं होने वाला है आप क्या कहरें आज नहीं जो हिंदू है सीख है इसाई है बोध मजब का है उसी को सिटिजन्शिप मिलेंगे मेरे भाई ये इनकी साजिश है कि हमको हमारे मुल्क में परेशान करके रखती आ जाए तो मिच्छा बोल रहें नहीं नहीं कोई मुसल्मान की सिटिजन्शिप नहीं ली जाएंगी तो मोटी को मिच्छा को खड़े होकर बोलना चाहिए कि कभी भी NPR और NRC नहीं होगा देश में बोलो जब बोली तो मिच्छा बोली के बाएंगी